Hello friends, welcome to doubtnut. Doubtnut की क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। तो आज के इस लेक्चर का स्पेशल टॉपिक जो है वो है polynomials में क्यूबिक polynomials का फैक्टराइजेशन। मैंने देखा है कि चाहे स्टूडेंट क्लास नाइन्थ में हो या फिर टेंथ क्लास में हो या उसके बाद हायर क्लासेस में हो, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में भी हो, बहुत सारे बच्चों को हमेशा से क्यूबिक polynomials के फैक्टराइजेशन में होती है प्रॉब्लम। रीजन क्या है? क्योंकि polynomials को डिवाइड करना है, डिवीजन के बाद फैक्टराइजेशन करना है, इन सभी प्रोसेस में हो जाता है बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड। तो कहीं ना कहीं पर जब टाइम ज्यादा स्पेंड हो रहा है तो हमें वो चीज करने में कम मजा आती है। तो आज के इस लेक्चर में मैं पहले तो जो ट्रेडिशनल मेथड जो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट हैं किस तरीके से एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है तो कैसे फैक्टराइजेशन करोगे वो पहले तो मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद आपको एक शॉर्टकट मेथड भी बताऊंगा कि कैसे क्यूबिक polynomials का फैक्टराइजेशन आप विदाउट डिवीजन कर सकते हैं, यानी कि polynomials का डिवाइड किए बिना भी आप फैक्टराइजेशन कर सकते हैं। उसकी ट्रिक बच्चों मैं आज के लेक्चर में बता दूंगा आपको। तो ये ट्रिक आपको टेंथ क्लास में हो, इलेवेंथ क्लास में हो, ट्वेल्थ में हो, हर क्लास में काम में आने वाली है। तो नाइन्थ क्लास के बच्चों के लिए तो ड्यूअल एडवांटेज है, उनको एग्जाम का अप्रोच भी समझ में आएगा और दूसरा कि कैसे ट्रिकी मेथड से हम अप्लाई करें। तो आज के बाद आपको क्यूबिक पॉलिनोमियल के फैक्टराइजेशन से डर बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है। तो are you guys excited और नॉट? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझको बताइएगा, ठीक है बच्चों। तो मैं स्टार्ट करता हूं। सबसे पहली चीज समझते हैं कि भाई क्यूबिक पॉलिनोमियल होता क्या है। बताइए क्यूबिक पॉलिनोमियल क्या होता है? कोई इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, है ना, आप लोगों ने polynomials वाले चैप्टर में linear polynomials, quadratic polynomials, cubic polynomials के बारे में पढ़ा हुआ है, सबने पढ़ा है, ठीक है। तो क्यूबिक पॉलिनोमियल किस पॉलिनोमियल को बोलते हैं? जी हाँ बच्चों, एक ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री अगर हम बात करें तो जिसकी डिग्री थ्री होती है, थ्री डिग्री के पॉलिनोमियल को हम क्यूबिक पॉलिनोमियल बोलते हैं। अगर क्यूबिक पॉलिनोमियल के स्टैंडर्ड फॉर्म की मैं बात करूं तो इसका स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है बच्चों? इसका स्टैंडर्ड फॉर्म अगर आप देखिए, चलिए, तो इसका standard form a x cube plus में आपके पास बी एक्स स्क्वायर प्लस में आपके पास सी एक्स प्लस में डी, ये आपके पास क्यूबिक पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, ठीक है बच्चों। क्यूबिक पॉलिनोमियल का standard form a x cube plus b x square plus में सी एक्स प्लस में डी। इंपॉर्टेंट यहां पर यह है कि जो एक्स क्यूब का कॉफिशिएंट होता है ये कोई भी रियल नंबर हो सकता है बट नॉन जीरो, मतलब कि ए आपका नॉन जीरो होगा, ए आपका नॉन जीरो होगा और कोई भी रियल नंबर हो सकता है। और बी सी डी ये कोई भी एनी real numbers, कोई भी रियल नंबर्स हो सकते हैं, चाहे वो जीरो क्यों ना हो, ठीक है, बट ए आपका कभी भी जीरो नहीं होगा। पूछिए क्यों? क्योंकि जैसे कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में आपने देखा था कि अगर ए जीरो हो गया तो एक्स क्यूब वाला टर्म कैंसिल, तो वो क्यूबिक पॉलिनोमियल नहीं रह जाएगा। इसलिए हमेशा स्टैंडर्ड फॉर्म पर याद रखेंगे कि कभी भी आपका एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट जीरो नहीं होगा, ठीक है बच्चों। तो ये तो हमारे पास क्यूबिक पॉलिनोमियल हो जाता है, ठीक है बच्चों। इसके कुछ एग्जाम्पल्स लिख देता हूं यहां पर, आ जाइए कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Example number one, x cube plus में थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में वन, ये क्या है? एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है। या फिर एक्स क्यूब माइनस में टू एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स माइनस का वन, ये भी आपके पास क्यूबिक polynomials है। तो ये कुछ क्यूबिक polynomials के आपके पास एग्जाम्पल्स आ गए, ठीक है बच्चों। चलिए थोड़ा सा इसको हम ये कर देंगे, ठीक है, ठीक है। अब थोड़ा सा मैंने अब और डार्क देखेगा, मैंने थोड़ा सा पेन आपका मोटा भी कर लिया है। चलिए ठीक है, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हो गए बच्चों आपके पास क्यूबिक पॉलिनोमियल के, क्लियर है। चलिए अब बात आती है इनके फैक्टराइजेशन की कि how to factorise a cubic polynomial, ठीक है बच्चों। देखिए तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो दो अप्रोच हैं। अगर आप नाइन्थ क्लास में पढ़ रहे हैं और ये वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो बेटा आपको एग्जाम में अगर क्यूबिक पॉलिनोमियल का फैक्टराइज करने के लिए आएगा तो आपको जो पहला मेथड मैं बताऊंगा उसी मेथड से सॉल्व करना, नहीं तो मार्क्स कट सकते हैं, ठीक है बच्चों, अदरवाइज मार्क्स कट सकते हैं। तो एग्जाम अप्रोच क्या होगा वो भी मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन उसके बाद जो नेक्स्ट मेथड बताऊंगा वो आपको हेल्पफुल होगा कि फॉर एग्जांपल आपने किसी ओलंपियाड की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर कोई एग्जाम एनटीएसई की प्रिपरेशन कर रहे हो, वहां पर हेल्पफुल होगा। तो शॉर्टकट मेथड भी मैं आपको बताऊंगा, क्लियर है। तो चलिए पूरे ध्यान से फोकस के साथ में इस चीज को समझिएगा। एग्जाम अप्रोच की बात करें, जैसे कि आपका एनसीईआरटी बुक का ही एक छोटा सा क्वेश्चन है, एक्स क्यूब माइनस में twenty three x square plus में one forty two x minus में वन ट्वेंटी, ये आपके पास क्या है बच्चों, एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है, ठीक है। देखिए स्टेप नंबर वन तो वही है जो कि आपको हमेशा से मालूम है, हिट एंड ट्रायल। पहला फैक्टर या पहला रूट्स तो आपको हिट एंड ट्रायल से ही फाइंड करना पड़ेगा। किससे फाइंड करना पड़ेगा बच्चों? Hit and trial. तो यूजुअली अगर मैं बात करूं तो पहला रूट आपका क्या हो सकता है? यूजुअली आपका पहला root x equal to one, x equal to minus one, x equal to two और x equal to minus two. जो फर्स्ट रूट है बच्चों वो इनमें से कोई एक हो सकता है। मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम में जो कि एग्जाम में आती है उनका जो कोश, जो फर्स्ट रूट जो हिट एंड ट्रायल से फाइंड करते हैं वो इनमें से किसी भी वैल्यू को x के प्लेस पर रखने से हमें अगर पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो मिल जाती है तो उसको हम रूट बोल देते हैं। क्लियर है? तो पहला तो आपको रूट फाइंड करने के लिए हिट एंड ट्रायल ही अप्लाई करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा बेटा जी? हिट एंड ट्रायल ही अप्लाई करना पड़ेगा। तो हिट एंड ट्रायल के लिए सबसे पहले जैसे कि आपकी नजर इस पर पड़ती है, मान लो आपने क्या किया, स्टेप नंबर वन जो एग्जाम में आप अप्लाई करते हो, put आपने x इक्वल टू वन अपने पॉलिनोमियल में रख करके चेक किया, put x equal to one in expression, ठीक है, जो आपके पास एक्सप्रेशन है इन एक्सप्रेशन, ठीक है, आपने एक्सप्रेशन में x इक्वल टू वन बच्चों रख दिया। देखते हैं तो क्या बनेगा यहां पर, वन टू द पावर आपके पास थ्री बन गया, माइनस में ट्वेंटी थ्री इंटू में वन की पावर टू, प्लस में वन फोर्टी टू इंटू में आपके पास वन, माइनस में वन ट्वेंटी। देखिए बच्चों ये वैल्यू पुट करने से क्या मिला, वन माइनस में ट्वेंटी थ्री प्लस में वन फोर्टी टू माइनस में वन ट्वेंटी। तो आपने देखा इधर पर आया प्लस का वन ट्वेंटी माइनस का वन ट्वेंटी इक्वल टू जीरो। मतलब कि इसका मतलब क्या हो गया, यहां पर हम पहले क्या बोलेंगे कि हेंस, सबसे पहले कि x equal to one is a is a root of root of given cubic polynomial, root of given cubic polynomial, cubic polynomial का रूट होगा। क्लियर है बेटा जी, क्यूबिक पॉलिनोमियल का रूट होगा। पहला रूट तो आपके पास ऐसे निकल के आया जिसको हम क्या बोलते हैं बच्चा, हिट एंड ट्रायल, ठीक है। हिट एंड ट्रायल से पहला रूट जब आप निकाल लोगे, अब बारी आती है कि बाकी के दो रूट्स फाइंड करने। तो एग्जाम अप्रोच की अगर मैं बात कर रहा हूं, पहले किस अप्रोच की बात करें, एग्जाम अप्रोच की। तो जब फर्स्ट रूट आपको मिल गया, जैसे कि x equal to one is a root of given cubic polynomial, तो हम यहां से क्या बोलेंगे कि अगर x equal to one cubic polynomial का रूट है या उसको जीरोस बोले, जीरो है, तो हम क्या बोलेंगे कि x minus one is a is a factor of factor of cubic polynomial. ठीक है बच्चों, ऑब्वियस सी बात है कि अगर x इक्वल टू वन मेरे क्यूबिक पॉलिनोमियल का एक जीरो है तो इसका मतलब है कि x माइनस वन जो होगा वो फैक्टर होगा। अब क्या करेंगे, जो कि एग्जाम अप्रोच है कि अब आपको इस x माइनस वन को हम डिवाइजर लेंगे, क्यूबिक पॉलिनोमियल को डिवाइडेंड लेंगे और अपने पॉलिनोमियल को डिवाइड करेंगे। तो आइए बच्चों, एग्जाम अप्रोच के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो x माइनस वन है, आपने x क्यूब माइनस में 23 माइनस में 23 टाइम्स एक्स स्क्वायर प्लस में आपके पास 142 टाइम्स x और माइनस में 120 माइनस में 120। ठीक है बेटा जी, इसको डिवाइड करते हैं। तो डिवाइड करने की प्रोसेस क्या है, बहुत ही सिंपल है। हालांकि अगर आप लोगों ने पहले के लेक्चर्स मेरे देखे होंगे तो डेफिनेटली आप क्यूबिक polynomials का डिवीजन कैसे करना है, एक पॉलिनोमियल को दूसरे पॉलिनोमियल से डिवाइड कैसे करना आता होगा, लेकिन कोई बात नहीं, अगर आप इस क्लास को देख रहे हो तो इसमें ही सिखा देता हूं। ठीक है, देखो सबसे पहले अगर आप नजर देखो तो आपका डिवाइडेंड का फर्स्ट टर्म क्या है, एक्स क्यूब है। यहां पर देखते चलना, डिवाइडेंड का फर्स्ट टर्म क्या है, एक्स क्यूब है। डिवाइजर का फर्स्ट टर्म क्या है, एक्स है। ठीक है, तो एक्स क्यूब को एक्स से डिवाइड करोगे तो आएगा क्या, एक्स स्क्वायर आएगा। तो कोशेंट का जो फर्स्ट टर्म है वो आपके पास एक्स स्क्वायर होगा। अब इस एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई पूरे डिवाइडेड पूरे डिवाइजर में करोगे तो कितना आएगा, एक्स क्यूब बन गया यहां पर, माइनस में एक्स स्क्वायर, सब्ट्रैक्ट कर देंगे बच्चों, क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट, तो ये माइनस ये प्लस कैंसिल आउट, इधर से आ गया माइनस में 22 times x square, okay, and plus में 142 टाइम्स एक्स। ये हमारे पास नेक्स्ट स्टेप पे आ गए। ठीक है बेटा जी, देखो दोनों ही मेथड बता रहा हूं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम अप्रोच जो क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट हैं उनके लिए इसी मेथड से आपको एग्जाम में लिख करके आना है। शॉर्टकट मेथड इसके बाद बताऊंगा, थोड़ा सा समझना, और आप खुद देखोगे कि कितना सारा टाइम उसमें बचेगा भी, तो पूरे लेक्चर को ध्यान से समझते चलिएगा। माइनस ट्वेंटी टू, अब क्या होगा, दोबारा दोबारा क्या करेंगे, अब ये हमारे पास डिवाइडेंड है, तो अब इसका फर्स्ट टर्म है हमारे पास क्या, माइनस में ट्वेंटी टू एक्स स्क्वायर, इसको तुम डिवाइड किससे करोगे बच्चों, वापस से x से डिवाइड करोगे तो आएगा माइनस में ट्वेंटी टू टाइम्स एक्स, कितना आएगा माइनस में ट्वेंटी टू टाइम्स एक्स। तो नेक्स्ट जो हमारा क्वोशेंट का टर्म हुआ माइनस में ट्वेंटी टू टाइम्स एक्स हो गया। अब इसको वापस से डिवाइजर में मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस में twenty two times x square and plus में आपके पास ट्वेंटी टू ऑफ एक्स आ गया। वापस से बच्चों यहां पर हमने इनको सब्ट्रैक्ट कर दिया और सब्ट्रैक्ट करने से ये साइन प्लस का ये माइनस का, तो ये आ गया वन ट्वेंटी एक्स, ठीक है बच्चों, और माइनस का वन ट्वेंटी इधर से आ गया। अब आप सिंपली देख पा रहे होगे अब नेक्स्ट टर्म क्वोशेंट का क्या होगा, नेक्स्ट टर्म क्वोशेंट का वन ट्वेंटी लेंगे तो ये बन गया one twenty times x minus में वन ट्वेंटी। अब यहां पर आपने इसको सब्ट्रैक्ट किया तो माइनस प्लस कैंसिल आउट, यहां पर आ जाए जीरो। तो रिमाइंडर आपके पास क्या मिल गया बच्चों, रिमाइंडर आपके पास जीरो आ गया। तो अब अगर आप देखें तो जो पॉलिनोमियल, अब एक काम कर देता हूं, इस पॉलिनोमियल को मैं एक नाम दे देता हूं, मान लो ये पॉलिनोमियल आपका px है, ठीक है बच्चों। तो अब हमारे पास जब हमने x minus one से डिवाइड किया तो एक फैक्टर तो x minus one था, दूसरा एक क्वाड्रेटिक फैक्टर आया है x square minus twenty two x plus में वन ट्वेंटी टू। तो एक्चुअल में अब ध्यान से समझिएगा, ठीक है, ये कंप्लीट हुआ, इधर पर आ जाइए बच्चों, ठीक है, इस पोर्शन को इरेज कर दूं, चलो लिखे रहने देता हूं ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो, ध्यान से समझिएगा। तो अब हमारे पास क्या बना, जो पॉलिनोमियल px है वो क्या बना, एक फैक्टर तो x minus one हो गया और सेकेंड फैक्टर आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस में ट्वेंटी टू टाइम्स एक्स प्लस में वन ट्वेंटी, ठीक है। देखिए अगर आप पूरी प्रोसेस में ध्यान से समझिए तो आपका जो टाइम स्पेंड हुआ किस जगह पर स्पेंड हुआ, कहां पर लग रहा है कि टाइम ज्यादा खर्च हो गया, अगर उस चीज को हम मैनेज कर ले तो शायद हमारे लिए ये क्यूबिक पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन इजी हो जाए। डेफिनेटली ये जो डिवीजन प्रोसेस आपने अप्लाई करी, ये डिवीजन प्रोसेस में टाइम गया, मतलब कि अगर डायरेक्टली क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मिल जाता, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल मिल जाता, तो इसके फैक्टर तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से हम जानते हैं। तो बताइए इसका फैक्टर क्या बनेगा, x माइनस वन, समझ रहे हो ना, मिडिल टर्म को स्प्लिट करो टेन और टू में, सॉरी 10 और 12 में, ठीक है। तो 10 और 12 का मल्टीप्लिकेशन 120 होगा और 10 और 12 का एडिशन 22 होगा। तो बेसिकली इसको फैक्टराइज करके यहां से मिडिल टर्म स्प्लिटिंग को अगर अप्लाई करते हो तो फैक्टर क्या आएगा आपके पास, x माइनस में 10 इंटू में x माइनस में 12। ये बच्चों हमारे पास क्यूबिक पॉलिनोमियल के फैक्टराइजेशन निकल के आ गए, ठीक है। अभी कुछ बच्चे कह रहे होंगे सर ये डायरेक्ट कैसे निकाल दिया, भाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन किया है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग का यूज करके। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, मैं इस पार्ट को दोबारा से लिख देता हूं, ठीक है, मैं इस पार्ट को दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूं। चलिए आ जाइए, वापस से समझा देता हूं बेटा जी। चलो चलो इस पूरे को हटा देता हूं। देखो अगर आप चाहते हो तो मैं समझा देता हूं कि एक्स स्क्वायर माइनस में 22 टाइम्स एक्स प्लस में 120, देख लो अगर नहीं आता मिडिल टर्म स्प्लिटिंग तो समझना यहां पर ये x माइनस वन तो एज इट इज रहा, हमने मिडिल टर्म को स्प्लिट किया एक्स स्क्वायर माइनस में 12x माइनस में 10x प्लस में 120, ठीक है। तो ये बन गया आपके पास x माइनस वन, इधर पर x कॉमन लिया तो x माइनस में 12 आया, इधर पे माइनस का 10 कॉमन लिया तो x माइनस में 12 आया, ठीक है बच्चों। और ये बन गया x माइनस वन, एक फैक्टर x माइनस ट्वेल्व और बचा हुआ x माइनस में 10, ये हमने कर लिया। अब ये तो पूरी प्रोसेस समझा दी, ये तो पूरी प्रोसेस समझा दी। तो ये बेसिकली बच्चों अगर एग्जाम में क्लास नाइन्थ के अगर आप स्टूडेंट हैं और आपको फैक्टराइजेशन आता है कि फैक्टराइज द क्यूबिक पॉलिनोमियल, तो बेटा आपको ये मेथड या अप्रोच अप्लाई करना पड़ेगा। पूरा का पूरा हिट एंड ट्रायल अप्लाई करोगे, देन आप यहां पर ये डिवीजन अप्लाई करोगे, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर आप यहां पर पीएक्स को इसके फॉर्म पर लिखोगे, इसको फैक्टराइज करके ये इसके फैक्टराइजेशन निकल के आएंगे। क्लियर है बच्चों? ये इसका फैक्टराइजेशन निकल करके आएगा। पहले तो इसको नोट कर लीजिए आप लोग, पहले तो अच्छे तरीके से इसको नोट कर लीजिए। अब मैं जो एक्सप्लेन करूंगा वो क्या है बच्चों, आपका शॉर्टकट मेथड, शॉर्टकट मेथड। चलिए ठीक है, पहले तो इसको स्क्रीनशॉट लेना तो ले लो बेटा, इसका स्क्रीनशॉट ले लो अगर आप लोग को चाहिए तो जल्दी से नोट कर लीजिए। स्क्रीनशॉट चाहिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। और अब इसका स्क्रीनशॉट चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है बच्चा, बहुत ही बढ़िया। चलिए अब बच्चों शॉर्टकट मेथड की बात करें तो शॉर्टकट मेथड में जैसे कि पॉलिनोमियल है आपके पास, एक बार वापस से लिख देता हूं, एक्स क्यूब ओके माइनस में 23 टाइम्स एक्स स्क्वायर प्लस में 142 टाइम्स एक्स और माइनस का 120, ठीक है। ये आपके पास पॉलिनोमियल पी एक्स आपको गिवन है, ठीक है।
स्टेप नंबर वन तो आपका वही रहने वाला है जो कि आपका हिट एंड ट्रायल है, ठीक है। अब देखिएगा हिट एंड ट्रायल तो आपको लगाना ही पड़ेगा, हिट एंड ट्रायल तो लगाना ही लगाना है, अदरवाइज थोड़ी और ज्यादा डिफिकल्टीज आएंगी। हिट एंड ट्रायल तो आपको अप्लाई कर, तो हिट एंड ट्रायल से आपको फैक्टर तो मालूम पड़ गया क्या है। हिट एंड ट्रायल से हम बोल सकते हैं कि x इक्वल टू वन है ना। हिट एंड ट्रायल से डायरेक्टली हम ये लिख सकते हैं कि बाई हिट एंड ट्रायल आपने निकाल लिया कि x माइनस वन, ये तो already step number one as it is आपका है, step number one as it is रहेगा। By hit and trial x minus one is a factor of, factor of px, polynomial px का फैक्टर है, ठीक है बच्चों। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या है, आपने सबसे पहले आपने क्या पुट किया था, x equal to one put किया था। x equal to one put करने पर px zero हुआ था, तो पहले तो आपने वन लिख दिया, एक लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है। पहले x इक्वल टू वन रखने पर पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो आई थी ना, तो वन को रखा, अब एक लाइन ड्रॉ करी। अब जितने भी कॉफिशिएंट है x, जितने भी इस क्यूबिक पॉलिनोमियल के कॉफिशिएंट है, इनको लाइन से लिख लो। X क्यूब का कॉफिशिएंट बेटा क्या लोगे, वन लोगे। X सॉरी यहां पर स्क्वायर है, x स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या लोगे, माइनस का ट्वेंटी थ्री लोगे। X का कॉफिशिएंट क्या लोगे, वन फोर्टी टू लोगे, और कांस्टेंट टर्म माइनस का वन ट्वेंटी लोगे, ठीक है बच्चा। ये आपका नेक्स्ट स्टेप हुआ। अब देखो यहां पर डिवीजन नहीं करना आपको, सिर्फ क्या करना है कि आपका पहला जो फैक्टर आया यानी पहला जो जीरो आया, तो ये क्या है, ये आपका फर्स्ट जीरो है जो हिट एंड ट्रायल से निकाला, फर्स्ट जीरो है बाई हिट एंड ट्रायल से जो आपने निकाला। तो पहले तो आपने फर्स्ट जीरो लिख दिया जो x इक्वल टू वन है। कंफ्यूज मत होना बेटा, यहां पर, यहां पर कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चलो ये आपका फर्स्ट जीरो, ओके, ये आपका फर्स्ट जीरो है। उसके बाद ये जो लिखे हैं ये सभी क्यूबिक पॉलिनोमियल में जो जो कॉफिशिएंट है, एक्स क्यूब का कॉफिशिएंट वन है, एक्स स्क्वायर का माइनस ट्वेंटी थ्री है, एक्स का वन फोर्टी टू है और कांस्टेंट है वन ट्वेंटी। अब देखो पहले वाले को तो एज इट इज आप क्या करोगे, पहले वाले को एज इट इज कॉपी कर दो, पहले वाले को एज इट इज कॉपी कर दो, ठीक है। अब देखना ये वन है आपका, अब क्रॉस मल्टीप्लाई करो, वन को वन से ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे, वन इंटू वन कितना आएगा आपके पास, वन आएगा। तो यहां पर आपका वन ये ऐड हो जाएगा, जो भी वैल्यू आ रही है वो यहां पर ऐड होती जाएगी। माइनस ट्वेंटी थ्री प्लस का वन कितना आएगा, माइनस का ट्वेंटी टू। अब क्या करोगे, इस वन का मल्टीप्लाई तुम इसमें करोगे, तो वन इंटू में माइनस ट्वेंटी टू कितना आएगा, माइनस में ट्वेंटी टू, तो माइनस ट्वेंटी टू यहां पर आपका ऐड हो जाएगा, तो कितना आएगा, वन ट्वेंटी आएगा। अब वन का मल्टीप्लाई तुम वन ट्वेंटी में करोगे तो क्या आएगा, वन ट्वेंटी आएगा प्लस का, तो वन ट्वेंटी इसको भी यहां पर तुम ऐड कर दोगे तो ये तुम्हारा कैंसिल होके जीरो बच गया। अब अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो तुम्हारे पास वन आया, ये जो माइनस का ट्वेंटी टू आया, ये वन ट्वेंटी आया, ये क्या आया है? ये अगर तुम इसको ध्यान से देखो बच्चों तो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के कॉफिशिएंट निकल करके आए हैं। ध्यान से देखिए, जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल तुम्हारा आया था x square minus twenty two x plus में वन ट्वेंटी, इसी के तो कॉफिशिएंट है one minus twenty two plus में वन ट्वेंटी। देखना वन माइनस ट्वेंटी टू प्लस में वन ट्वेंटी। ध्यान से समझना बच्चों, आपने क्या किया, पहले तो जो हिट एंड ट्रायल से पहला <clears throat> सॉरी बच्चों, जो हिट एंड ट्रायल से पहला जो जीरो आया उसको लिखा, उसके बाद क्यूबिक पॉलिनोमियल के सारे के सारे कॉफिशिएंट आपने लिख दिए, ठीक है। नीचे पर एक लाइन ऐसे ड्रॉ करी, ठीक है। अब देखो पहले वाले को एज इट इज चेप दिया, वापस उतार दिया। अब देखो इसका इससे मल्टीप्लाई किया, वन आया, यहां पर ऐड कर दो। अब जो नंबर निकल के आया इसको इससे मल्टीप्लाई करो, जो आया यहां पर ऐड कर दो, यहां पर आए जो निकल के आया इसको मल्टीप्लाई किया, यहां पर ऐड कर दो। क्लियर है? ये जो one minus twenty two one twenty आया, ये क्या आया? अभी तुमको ये मेथड में समझा रहा हूं, इस वजह से तुमको लग रहा है थोड़ा सा टाइम, लेकिन एक बार समझ में आ गया तो यही चीज आप इतना फास्ट करोगे कि ये कैलकुलेशन को फास्ट कर देगा। तो ये वन माइनस ट्वेंटी टू और वन ट्वेंटी आपके पास क्या आ गया, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के कॉफिशिएंट आ गए। तो बच्चों यहां पर px आपका क्या बना, देखना x माइनस वन, तो एक फैक्टर आपका हो ही गया, दूसरा फैक्टर एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन है, x का कॉफिशिएंट माइनस का ट्वेंटी टू और कांस्टेंट ऑफ वन ट्वेंटी। तो ये बन गया आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस में ट्वेंटी टू टाइम्स एक्स प्लस में वन ट्वेंटी। क्लियर है बेटा जी? आ जाओ। अब ये इसके फैक्टराइजेशन तो ऑलरेडी आपको जानते हैं। ये फैक्टराइजेशन देख रहे हो बच्चों, यहां पर इतना सी प्रोसेस सिर्फ इतनी से एरिया में हो गई, पूरी प्रोसेस सिर्फ इतने एरिया में आपने कर दी और px की वैल्यू ये निकल के आ गई। अब वापस से ये तो तुम्हें मैंने फैक्टराइजेशन ऑलरेडी बता ही दिया है, तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से तुम फैक्टराइज करके आंसर निकाल सकते हो। क्लियर हुआ बच्चों? अगर ये मेथड समझ में आया है या आपको अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिख करके जरूर बताना। तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दे करके जाना और क्लास को बेटा लाइक जरूर से कर देना, क्योंकि आपके लाइक के बिना मजा नहीं आता यार, लाइक जरूर से करके जाना, ठीक है। आप खुद देख सकते हैं कि हमने कितनी कैलकुलेशन को रिड्यूस कर दिया सिर्फ इतनी सी प्रोसेस में। ये छोटा सा प्रोसेस हमने किया, हमको तुरंत क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के कॉफिशिएंट आ गए और क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ये लिख दिया। उसके बाद क्या आ गया, बस इसके फैक्टराइजेशन बहुत ही सिंपल है जो कि आप करना जानते हो। तो कितना टाइम बचेगा इससे, इससे कितना टाइम बचेगा, चाहे आप नाइन्थ क्लास में हैं या टेंथ क्लास में हैं या फिर आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ में हैं, सब में ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। क्लियर है बच्चों? तो इसको अच्छे से नोट कर लो।
अभी इसी मेथड पर, इसी शॉर्टकट मेथड पर मैं आपको और भी क्वेश्चन से प्रैक्टिस करवाऊंगा और होमवर्क में क्वेश्चन भी दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए। तो पहले इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, और इसके आगे का तो आपको मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूं। वेरी गुड बच्चों, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम मूव करते हैं इसी टाइप के कुछ और प्रैक्टिस क्वेश्चंस की ओर। स्क्रीनशॉट ले लिया है, वेरी गुड बच्चों। अगर अभी किसी बच्चे को कोई डाउट है तो चिंता करने की बात नहीं है, कुछ क्वेश्चंस मैं और डिस्कस कर रहा हूं, उसको देखो ध्यान से, हो सकता है यहां पर डाउट उसमें क्लियर हो जाए। जैसे कि अगला क्वेश्चन है, फैक्टराइज 2x cube minus का 3x square minus का 17x plus में 30। ठीक है बेटा जी, चलिए अब जैसे कि मैंने बोला first root will be find by hit and trial, तो हिट एंड ट्रायल में 1 माइनस 1 2 एंड माइनस 2, इनमें से आपको रख करके चेक करना है। आप अगर यहां पर रख करके चेक करो x equal to 1, देखो फास्ट प्रोसेस करेंगे, अब ये चीज फास्ट करनी है। x equal to 1 रख करके चेक करो, लिखने की जरूरत नहीं है, चेक करो। x equal to 1 रखोगे तो 2 minus 3 minus 17 minus 70 minus 3 minus 20 minus 20 और यहां पर प्लस का 2 माइनस माइनस का 18। अब बताओ यहां पर प्लस का 30 माइनस 18 जीरो आएगा नहीं आएगा, तो x equal to 1 नहीं होगा। माइनस वन रख करके चेक करो, यहां पर कितना बनेगा माइनस टू और ये कितना बनेगा minus two minus three minus five हो गया, और यहां पर कितना बनेगा ये प्लस का 17। ठीक है, तो माइनस टू और यहां पर आपके पास माइनस थ्री माइनस फाइव और प्लस का 17, ये भी नहीं बनेगा तो इसको भी हटा दो। x equal to to रख करके चेक करो, चेक करो x की वैल्यू 2 रखी तो 2 की पावर 3 8, 8 2 जा 16। ठीक है बच्चों, उसके बाद 4 3 जा 12, 16 माइनस 12, उसके बाद 17 2 जा, यहां पर रख करके चेक करो कितना आ रहा है, जल्दी से बताओ। यहां पर अगर आपने x equal to two put करके चेक किया, चेक कर लो x equal to two put करने पर, तो ये बना 2 की पावर 3 8, 8 2 जा 16, माइनस में क्या बनेगा 4 3 जा 12, ओके माइनस का 17 2 जा, यहां पर बना आपके पास कितना और प्लस में 30, देखना यहां पर, तो ये आया प्लस का 4, 17 2 जा माइनस का 34 प्लस का 30, तो ये माइनस थर्टी ये प्लस थर्टी। अरे वाह, हमको x equal to to रखने पर हमको क्या मिल गया, जीरो आ गया। आया बच्चों, यानी कि x equal to to रखने पर, बेटा चिंता मत करना, आप सोच रहे होगे सर हिट एंड ट्रायल में तो बड़ी गड़बड़ है, कैसे रख करके चेक करेंगे। बेटा मोस्ट ऑफ द केसेस पे 1 और माइनस वन फैक्टर होगा, कुछ केसेस में 2 और माइनस टू हो सकता है, लेकिन अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू क्वेश्चन बताऊं ना तो 1 एंड माइनस वन पर कहानी खत्म हो जाती है। ठीक है, फिर भी ये एडिशनल प्रॉब्लम है जहां पर x equal to to पर जाकर के खत्म हो रहा है। ठीक है, चलिए तो x equal to to रखने पर हमने क्या किया बच्चों, put x equal to two in polynomial px। ये मान लो आपके पास पॉलिनोमियल क्या है, px है। ठीक है, ये पॉलिनोमियल आपका px है, इसमें रखा आपने देखा जीरो आ गया। ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया बच्चों कि hence One factor, one factor of cubic polynomial is x equal to two रखने पर आया तो फैक्टर x माइनस में टू होगा। क्लियर है, आ गया। अब देखिए दूसरी, अब बाकी के दो रूट फाइंड करने हैं। अब ट्रेडिशनल मेथड तो ऑलरेडी बता चुका हूं, अब बात करेंगे शॉर्टकट मेथड की। तो क्या किया, पहला रूट क्या रखा आपने, टू रखा। चलिए पहला रूट तो आपने हिट एंड ट्रायल से टू फाइंड किया है, ठीक है। बाकी एक्स क्यूब के कॉफिशिएंट क्या है, टू है, माइनस थ्री है, माइनस सेवेंटी, लिखते जाओ। टू है, माइनस थ्री है आपके पास, माइनस में सेवनटीन है, उसके बाद आपके पास प्लस का थर्टी है। चलिए ये आपने ऐसे लिख दिया। ओके बच्चों, सबसे पहला वाला तो एज इट इज रिपीट होके आ गया यहां पर टू। अब टू को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो टू टू जब फोर, तो यहां पर फोर ऐड होगा, तो फोर माइनस थ्री प्लस का वन आया। अब इस टू का मल्टीप्लाई आप वन से करोगे तो कितना आएगा, टू वन या टू, तो यहां पर कितना आएगा, माइनस में फिफ्टीन आएगा। अब इस टू का मल्टीप्लाई फिफ्टीन में, माइनस फिफ्टीन में करोगे तो माइनस में थर्टी। तो इस तरीके से बच्चों क्या बन गया आपके पास, देखिएगा ये आपके पास जीरो। तो एक फैक्टर तो आपके पास x माइनस टू आ गया, दूसरे के कॉफिशिएंट क्वाड्रेटिक के कॉफिशिएंट टू वन फिफ्टीन। ए बेटा यहां पर माइनस है, कंफ्यूज मत होना, बाद में कहोगे सर आपने बताया नहीं। देखो यहां पर कंफ्यूज मत होना, यहां पर आपका लिखा हुआ है, एक सेकेंड, माइनस का फिफ्टीन, ठीक है। तो ये क्या बना, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट कितना है टू, तो two times x square, x का कॉफिशिएंट कितना है वन, वन टाइम्स एक्स माइनस में आपका फिफ्टीन, ये बन गया, ठीक है बच्चों। तो अब इसके फैक्टर कर लो, तो x माइनस टू ये बना टू टाइम्स एक्स स्क्वायर। अच्छा फाइव सिक्स जा थर्टी होता है, फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो फाइव सिक्स जा थर्टी, सिक्स माइनस फाइव आपका वन आएगा, तो ये बनेगा प्लस का सिक्स एक्स माइनस का फाइव एक्स माइनस में फिफ्टीन। बस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के फैक्टराइजेशन आप खुद भी कर लोगे। तो x माइनस टू आया, यहां पर टू कॉमन लिया तो x प्लस में थ्री आया, यहां पर माइनस का फाइव कॉमन लिया तो x प्लस में आपका थ्री आया, ठीक है बच्चों। यहां पर एक सेकेंड टू एक्स कॉमन लेंगे, ठीक है, टू एक्स कॉमन लेंगे तो x प्लस में थ्री और यहां पर आ गया। चलो भाई, तो फैक्टर हमारे पास क्या आ गए, इसके फैक्टर आए x माइनस टू इंटू में आपके पास x प्लस में थ्री और इंटू में आपके पास टू एक्स माइनस में फाइव। ये क्यूबिक पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन हो गया। क्लियर है बेटा जी, देख पा रहे हो कितना सिंपल मैनर में हम फैक्टराइजेशन कर पा रहे हैं, कितने सिंपलेस्ट फॉर्म पर हम फैक्टराइजेशन कर पा रहे हैं, क्या आप ये फील कर पा रहे हो? देखा बच्चों, सिंपल सा शॉर्टकट मेथड मैंने अप्लाई किया, तुरंत हमको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के कॉफिशिएंट निकल के आ गए टू एक्स स्क्वायर, यहां पर वन लिखो चाहे ना लिखो, वन एक्स लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, माइनस का फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, फैक्टराइज किया सिक्स इंटू फाइव के फॉर्म पर स्प्लिट कर दिया, सिक्स माइनस फाइव वन आ गया, सॉल्व करके आंसर आ गया। क्लियर है? तो ये मेथड समझ में आया कि नहीं आया भाई, जल्दी से मुझे बताइए। आज के बाद कभी क्यूबिक पॉलिनोमियल से डर लगेगा?
आज के बाद क्यूबिक पॉलिनोमियल से कभी किसी को डर लगेगा नहीं लगना चाहिए, क्योंकि अब फैक्टराइजेशन हुआ आपके लिए आसान। ठीक है बच्चों, चलिए भाई, तो ये क्वेश्चन हो गया। अब ये एक क्वेश्चन और डिस्कस करता हूं, अभी भी किसी को डाउट रह जाए तो उस क्वेश्चन से फिर से समझने की कोशिश करना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। एक्स क्यूब प्लस में थर्टीन एक्स स्क्वायर प्लस में थर्टी टू एक्स प्लस में ट्वेंटी। अब बताइए इसका करना है तो पहला स्टेप क्या है, हिट एंड ट्रायल। तो one minus one two and minus two इसको पुट करते हैं। लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाएं यहां पर तो आप क्या सोचोगे कि भाई अगर सभी टर्म्स यहां पर प्लस में है तो x इक्वल टू वन रखने पर कभी भी जीरो नहीं मिलेगा, तो वन को तो पहले छोड़ देना। x इक्वल टू टू रखने पर भी कभी जीरो नहीं मिलेगा, तो x इक्वल टू टू को भी छोड़ देना। ठीक है, माइनस वन माइनस टू, ठीक है, माइनस वन रख करके चेक करो तो आपने यहां पर पुट किया, पुट ये पॉलिनोमियल मान लो आपके पास px है, तो put x equal to one in polynomial px रखो, one to the power three plus में, सॉरी बेटा x equal to minus one put करना है ना, एक सेकेंड रुक जाना बेटा, एक second, x equal to minus one रुक जाना, x इक्वल टू आपने क्या किया, x equal to minus one in px polynomial में पुट किया, रखो भाई, minus one to the power three हो गया, प्लस में थर्टीन इंटू में माइनस वन का स्क्वायर प्लस में थर्टी टू इंटू में माइनस वन एंड प्लस में यहां पर ट्वेंटी आ गया। देखो minus one plus thirteen minus thirty two plus में ट्वेंटी, देखना ये कितना बना, ये बना आपके पास माइनस का ट्वेंटी, ये बना प्लस का ट्वेंटी, आ गया जीरो। मतलब कि x equal to minus one मेरे पॉलिनोमियल px का एक तो जीरो हिट एंड ट्रायल से हमने निकाल लिया। ठीक है, एक जीरो आपने निकाल लिया तो हम बोलेंगे क्या कि x plus one is a is a factor of, x plus one is a factor of polynomial px, px polynomial का एक फैक्टर होगा। क्लियर है? तो x plus one is a factor of polynomial px, px polynomial का एक फैक्टर होगा। अब बात करेंगे बाकी के दो फैक्टर, तो वापस से प्रोसेस क्या करी, ध्यान समझिएगा। x इक्वल टू क्या है, माइनस वन रखने पर आया तो एक फैक्टर तो माइनस वन, लाइन ड्रॉ करी। क्यूबिक पॉलिनोमियल के coefficient one thirteen thirty two twenty, one thirteen thirty two and आपके पास ट्वेंटी। चलिए नीचे पर लाइन ड्रॉ करी, पहले वाले को एज इट इज चेप दिया तो यहां पर वन आ गया। माइनस वन को इससे मल्टीप्लाई किया, कितना आएगा, माइनस का वन, यहां से आया ट्वेल्व। माइनस वन को इससे मल्टीप्लाई करोगे माइनस का ट्वेल्व आया, यहां पर रखा आया ट्वेंटी। माइनस वन को इससे मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, माइनस का ट्वेंटी, ये ऐड करने पर जीरो मिल गया। ठीक है, तो तुरंत आपके पास एक फैक्टर तो x प्लस वन आप ऑलरेडी निकाल चुके हो। बाकी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, वन है, x का कॉफिशिएंट क्या है, ट्वेल्व, तो प्लस में ट्वेल्व टाइम्स x, और x का कांस्टेंट टर्म क्या है 20, तो यहां पर 20 आ गया। क्लियर है बेटा जी? तो बस एक्स एक्स क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के यानी कि एक्स स्क्वायर, एक्स और कांस्टेंट टर्म, ये आपके पास क्या है कांस्टेंट, ये आपने रख दो x square plus twelve x plus में ट्वेंटी। क्लियर है? ये तो समझाने के लिए बताया मैंने, ये सिर्फ समझाने के लिए बताया था। ओके चलिए, तो ये आ गया। अब इसको फैक्टराइज कर लो, x प्लस वन यहां पर कितना बनेगा ट्वेंटी, तो इसको ब्रेक करेंगे एक्स स्क्वायर प्लस में टेन टाइम्स एक्स प्लस में टू टाइम्स एक्स प्लस में ट्वेंटी, तो ये बनेगा आपके पास x plus one, x common ले लो यहां पर तो आएगा आपके पास कितना x प्लस में आपका टेन प्लस में टू कॉमन ले लो तो आएगा x प्लस में आपका टेन। फैक्टराइज कर दिया बच्चों, तो ये बना x प्लस वन इंटू में आपके पास x प्लस में टू और okay x plus one, x plus two and x plus में टेन, ये आंसर आ गया। क्लियर है बच्चा? अब मुझे बताइए कि पूरी प्रोसेस करने में ज्यादा टाइम लग रहा है कि कम? पहले ज्यादा टाइम लगता था क्या अब? पहले तो डिवाइड करने में कितना टाइम जाता था, अब तो डिवीजन की प्रोसेस खत्म, केवल तीन लाइन पर आपका प्रोसेस हो जाती है। फिर क्वाड्रेटिक आ जाता है, इसको तो आप इजीली फैक्टराइज कर सकते हो, तो आपका आंसर निकल करके आया। तो आई होप ये जो ट्रिक मैंने आज आपको बताई है क्यूबिक पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन, दोनों ही मेथड मैंने डिस्कस किए, ट्रेडिशनल मेथड जो कि एग्जाम में आप अप्रोच करेंगे जब रिटन एग्जाम होगा, सब्जेक्टिव पैटर्न होगा, तो सब्जेक्टिव टाइप के पैटर्न में इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। लेकिन अगर आपको ऑब्जेक्टिव टाइप का पैटर्न है या केवल फैक्टराइजेशन करना है तो आप इस मेथड से सॉल्व करके फैक्टराइज करके इजीली निकाल सकते हो। क्लियर है? आई होप ये लेक्चर आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा और सभी चीजें समझ में आई होंगी। तो अब कुछ क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूं, तो स्क्रीनशॉट ले लेना आप लोगों को, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, ताकि इन क्वेश्चंस के साथ में आप बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस कर सके। एक्स तीन क्वेश्चन है बच्चों, ये क्वेश्चन नंबर आपका वन है, ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन नंबर आपका टू है, ये क्वेश्चन नंबर आपका थ्री है। इन क्वेश्चंस के साथ में आपको होमवर्क की प्रैक्टिस करनी है। क्लियर है? चलिए भाई, तो भाई समझ में आया सभी को? अगर ये सेशन पसंद आया है तो क्लास को लाइक जरूर से करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें, चाहे नाइन्थ हो या टेंथ हो या इलेवेंथ हो ट्वेल्थ हो, सबके लिए बेनिफिशियल है, तो सबके साथ शेयर करिएगा, ठीक है बच्चों। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस अगर आप और चाहते हैं, आप किस टाइप की वीडियो और हमसे चाहते हैं, कमेंट बॉक्स पे लिख करके बताना। याद रखिएगा, कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा। चलिए बच्चों, तो अब फिनिश करते हैं, मिलेंगे अपने ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए good bye, thank you so much.